Hello students, welcome to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं economics important questions HSC board. तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप HSC board में हो, महाराष्ट्र बोर्ड, तो आपको पूरा का पूरा वीडियो देखना है अच्छे से। तो पहले तो economics का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पेपर पैटर्न दिखा देता हूँ। पेपर पैटर्न नया आया है, देखो ये तो वेटेज है, आप इसे चाहो तो पॉज करके लिख भी सकते हो चैप्टर के वेटेज। और अब हम आ जाते हैं पेपर पैटर्न पर। तो ये जो है हमारा पेपर पैटर्न है, 80 मार्क्स के 80 मार्क्स का पेपर होगा आपका, 3 घंटे का रहेगा। ये जो पेपर पैटर्न है ये economics का 2022 का है। अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए पेपर पैटर्न economics की तो हमने पहले ही बना चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप जाके वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले तो हम देखेंगे पास, पासिंग मार्क्स तक कैसे अटेंड करना है, फिर पासिंग मार्क्स तक हम देख लेंगे तो हम अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से बढ़ेंगे ताकि आप पासिंग मार्क्स ही नहीं आप बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएँ। तो ये वीडियो पूरा देखना, आप बहुत ही ईजिली पास हो सकते हैं और अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो question number 4, from the following types of sub questions any 4 will be asked. तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 जो है उसमें ना देखो 1 से लेकर पूरा 8 तक सब क्वेश्चंस दिए हैं आपको, पूरे के पूरे सब क्वेश्चंस दिए 8, उसमें से सिर्फ 4 पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में। अब वो 4 अगर आप पूरा अटेंड करते हो तो आपको 20 मार्क्स मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, पहले तो आपको टेक्स्ट बुक लेना है और जितने भी ऑब्जेक्टिव्स है जितने भी सभी पढ़ लेना है अच्छे से। अगर आप 20 अटेम्प्ट नहीं करते हो तो भी आप कुछ तो 15 या 16 अटेम्प्ट कर पाओगे अगर आप पूरा का पूरा टेक्स्ट बुक के पीछे का ऑब्जेक्टिव्स एक्सरसाइज के पढ़ते हो तो। तो पहले तो आपको वो पूरे पढ़ने हैं। और हाँ, ये जो मा-, जो बोर्ड पेपर्स होते हैं ना 2015 प्रीवियस ईयर के, 2014 से लेके पूरे 2020 तक बोर्ड पेपर्स उठाओ और उसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव्स आए हैं उसे भी आपको पढ़ लेना है। देखो वो, वो पेपर्स आपको कहाँ से मिलेंगे, तो हमने पहले ही, पहले ही वो पेपर्स सभी अपलोड कर चुके हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, आप उस लिंक पे क्लिक करके आराम से ज्वाइन हो जाइए। सारे के सारे सब्जेक्ट्स के आप 2014 से लेकर 2020 तक पूरे के पूरे पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप 20 मार्क्स इजीली सिक्योर करना है आपको पहले तो ऑब्जेक्टिव्स पढ़ के। अब आपने ऑब्जेक्टिव्स पढ़ लिया। Question number 6, answer in detail.
तो देखो अब क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी मार्क्स आ गया आपको। Question number six answer in detail, यहाँ पर आप बहुत ही, आप पूरे के पूरे मार्क्स अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। समझो यहाँ पर एक, एक क्वेश्चन है आठ मार्क का, तो आ, आपको दो अटेम्प्ट करना है तीन में से, तो सोलह मार्क्स आ जाएंगे। अगर आप दोनों भी अच्छे से अटेम्प्ट करते हो तो आपको अगर आठ नहीं तो सिक्स या सेवन तो मिलेगा, तो आपको ट्वेल्व मार्क्स इजीली मिल सकते हैं आराम से। अगर आप एक दो पॉइंट अच्छे से नहीं लिखते हो तो भी, तो आपको ये पूरा पढ़ना है आंसर इन डिटेल। देखो मैं आपको बताता हूँ आंसर इन डिटेल में कौन से क्वेश्चंस आएंगे। तो देखो question number six answer in detail में मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना के रखा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको क्या क्या पढ़ना है तो मैं आपको प्रूफ करके भी बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में वैसे टाइप्स के पूछे जाते हैं। देखो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए कौन से चैप्टर से पढ़ना है, तो chapter number three A demand analysis. आपको चैप्टर नंबर थ्री ए के डिमांड एनालिसिस पे आना है और एक क्वेश्चन पढ़ना है आपको, explain the law of demand and its assumptions and exceptions. ये law of demand उसके एजम्पशंस भी पढ़ो, एक्सेप्शंस भी पढ़ो, क्योंकि देखो दोनों में से तो एक ही पूछा जाएगा, एजम्पशन या एक्सेप्शन, लेकिन इसमें से कुछ भी पूछ सकता है, तो आपको रिस्क नहीं लेना है, आपको दोनों पढ़ना है। तो अगर एजम्पशन पूछा तो भी आप लिख सकते हो, एक्सेप्शन पूछा तो भी आप लिख सकते हो। और अगर आपको law of demand, assumptions and exceptions नहीं आता तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी law of demand, assumptions and exceptions. हमने पहले ही वीडियो बना चुके हैं इसके, इसके एक्सप्लेनेशन पे और कैसे लिखना है आपको वो क्वेश्चन, तो आप वहाँ डिस्क्रिप्शन में आके लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं वीडियो। तो आपने ये एक, ये एक क्वेश्चन आपने कर लिया तो आपका एट मार्क्स सिक्योर हो जाएगा। अब दो क्वेश्चन करना था हमें, एक मार्क, एक क्वेश्चन तो हम लोग कर, हमने कर लिया एट मार्क का। अब सेकंड क्वेश्चन क्या करना है, देखो इसी चैप्टर के chapter number three B elasticity of demand का आपको कुछ क्वेश्चंस पढ़ने हैं, तो आपको दोनों, दोनों भी क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है पूरा का पूरा सिक्योर हो जाएगा आपका सिक्सटीन मार्क्स। तो क्या करना है आपको, price elasticity of demand and its type, आपको प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ना है और उसके टाइप्स पढ़ना है। Similarly methods of measuring price elasticity of demand, जितने भी मेथड्स हैं प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को मेजर करने के लिए वो सभी मेथड्स आप पढ़ लो। और what is elasticity of demand and types of elasticity of demand, तो देखो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या है और उसके टाइप्स वो पढ़ना है आपको। देखो ये इलास्टिसिटी और यहाँ पर प्राइस इलास्टिसिटी है, दोनों भी डिफरेंट है, तो ये तीनों आपको पढ़ना है। और एक पढ़ना है आपको explain the determinants of factors determining elasticity of demand. अगर आप इतना ये चैप्टर थ्री बी का फोर क्वेश्चन और चैप्टर थ्री ए का ये सिर्फ एक क्वेश्चन आप करोगे ना law of demand, तो आप पूरा का पूरा question number six answer in detail sixteen mark easily ला सकते हो अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो। अब देखो मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ। हम आ जाते हैं बोर्ड पेपर 2020 पर। तो देखो 2020 में मैं जूम कर देता हूँ, 2020 में क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा गया है देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है explain the law of demand with its assumptions. Law of demand पूछा गया है विथ इट्स एजम्पशन। मैंने आपको बोला law of demand करना, एजम्पशन भी करना, एक्सेप्शन भी करना, तो आपने दोनों किया तो आपको एजम्पशन तो आता ही होगा, तो आप ये इजीली लिख सकते हो। अब सेकेंड वन यहाँ पर क्या पूछ लिया है, what is elasticity of demand, explain the type of elasticity of demand. तो elasticity of demand, types of elasticity of demand, ये दोनों भी मैंने आपको बताया, देख सकते हो आप यहाँ पे, मैं वापस दिखा देता हूँ। Elasticity of demand, types of elasticity of demand, same elasticity of demand, types of elasticity of demand. तो आपने पूरा का पूरा 16 मार्क्स यहाँ पर गेन कर लिया है। अब 2019 में भी आप देख सकते हैं, 2020 का मैंने आपको दिखाया, अब ये 2019 का पेपर है। देखो 2019 में भी हम देखते हैं क्या हम अटेंड कर पाएंगे अगर हमने उतने क्वेश्चन किए हैं तो। तो जो क्वेश्चन, क्वेश्चन है देखो, law of demand with its exception, ये भी आप कर सकते हो। What is elasticity of demand, determinants of elasticity of demand, ये भी आप कर सकते हो, मैंने इसमें दिया हूं। देखो डेटर्मिनेंट्स और फैक्टर्स डेटरमाइनिंग दोनों भी सेम होता है। अगर डेटर्मिनेंट्स आया या फिर डेटर्मिनेंट्स की जगह पे फैक्टर्स डेटरमाइनिंग आएगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों का मतलब एक ही है। तो आपने ये भी पढ़ा तो आप पूरा 2019 का भी क्वेश्चन नंबर सिक्स दोनों क्वेश्चन लिख के सिक्योर कर सकते हो। तो मैंने आपको बताया क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए सिर्फ पांच क्वेश्चंस पढ़ना है आपको अच्छे से, और आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्योर हो जाएगा। और आंसर इन डिटेल किसी भी चैप्टर्स के आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है अगर आप ये दो चैप्टर्स के कर लेते हो। 2018 में भी देख सकते हो आप law of demand, price elasticity of demand, types of elasticity of demand. वैसे ही 2017 में भी law of demand, ratio method and geometric method of measuring price elasticity of demand. अब आप सोचेंगे ये तो मैंने दिया ही नहीं, देखो ये ना यही वाला क्वेश्चन है, methods of measuring price elasticity of demand. इसमें कुछ मेथड्स हैं, इसमें आपको बस पूछने का तरीका अलग है। कौन सा पेपर था वो, 2018, नहीं नहीं 2000, हाँ 2017। तो देखो ये वही है method of measuring price elasticity of demand. इसमें कुछ मेथड्स हैं, उसमें से सिर्फ टू मेथड्स आपको पूछा गया है, ratio method and geometric method. तो आपको ये दोनों भी मेथड एक्सप्लेन करना है।
सिक्सटीन में भी सेम ऐसा ही है आपको देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं आपको पूरा पहले एकदम प्रूफ कर देता हूँ आपको कैसे पढ़ना है। Question number six law of demand assumption ये भी आप कर सकते हो। Types of elasticity of demand ये भी आप कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर सिर्फ टाइप्स पूछे हैं तो आपको ऐसा नहीं करना है कि सिर्फ टाइप्स ही लिख देना है, पहले आपको बताना है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है क्या, दैट मीन्स उसका मीनिंग बताना है, कॉन्सेप्ट बताना है, फिर टाइप्स लिखना है, तब जाके आपको पूरे के पूरे एट मार्क्स मिल सकते हैं। सेम ऐसे ही Law of demand का भी करना है, पहले तो आपको मीनिंग डेफिनेशन लिखना है Law of demand के, फिर उसके एजम्पशंस लिखने हैं। 2015, 2015 में भी आप देख सकते हो elasticity of demand, factors determining elasticity of demand, ये भी आपने पढ़ा होगा, अगर मैंने आपको इंपॉर्टेंट में दे दिया हूं। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर आप देख सकते हो, state and explain the law of demand with its exceptions, ये भी आप पढ़ सकते हो। Law of demand मैंने बोला था एजम्पशन और एक्सेप्शन पढ़ने के लिए, के लिए, तो आपको ये भी आता होगा, मैं एज्यूम करके चलता हूँ। तो यहाँ तक हमने देखा क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर सिक्स आप कैसे पूरा अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो। तो आप अगर क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर सिक्स पूरा अच्छे से अटेम्प्ट करते हो जैसा मैंने बता दिया, तो आप कितने मार्क्स स्कोर कर सकते हो यहाँ पे ट्वेंटी और क्वेश्चन नंबर सिक्स में सिक्सटीन, तो ट्वेंटी प्लस सिक्सटीन हो जाता है थर्टी सिक्स। आप पास इजिली हो सकते हो। पर आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, अगर पूरे के पूरे हमारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो पूरे के पूरे राइट तो नहीं हो सकते, अगर हमने राइट नहीं किया, कुछ रॉन्ग हो गया, तो क्या हम पास हो जाएंगे? हो जाएंगे तो आप पास हो जाओगे। आपको इंटरनल भी मिलते हैं कॉलेज की तरफ से, तो आप वो इंटरनल मिला के पास हो जाओगे। अगर तो भी नहीं पास हो, हो पाते इंटरनल मिला के, तो मैं आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे देने वाला हूँ, वो आप पढ़ोगे तब तो आप बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओगे। तो देखो अब आते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने पूरा देख लिया। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब यहाँ से हम देखते हैं पूरा आपको पढ़ना क्या है और कैसे पढ़ना है और कितने पॉइंट्स लिखने हैं, ये भी मैं बताऊंगा आपको। तो हमारे आते हैं economics important question chapter number one, introduction to macro and micro and macro economics. इसमें आपको ये फाइव क्वेश्चंस पढ़ने हैं। Features and characteristics of micro economics. देखो फीचर और कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब एक ही होता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपको एग्जाम में पूछ लिया फीचर ऑफ माइक्रो economics तो वो कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, अगर कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ लिया तो आपको समझना है वो फीचर है, बस यही करना है आपको। और अगर मैंने आपको देखो कैसे आपको कितने पॉइंट्स लिखने हैं, क्वेश्चन आता है फाइव मार्क का, क्वेश्चन आता है फोर मार्क का, तो आपको लिखने हैं फाइव पॉइंट। जितने मार्क का क्वेश्चन है उसका एक बढ़ाकर आपको पॉइंट लिखना है, बस बस इससे ज्यादा मत लिखिए, बहुत ही लेंथी पेपर होता है economics का, इतना इनफ है। अब क्वेश्चन नंबर टू, फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैक्रो economics. ऐसे ही स्कोप, देखो फीचर्स माइक्रो का भी पढ़ना है, मैक्रो का भी पढ़ना है, वैसे ही स्कोप भी माइक्रो का भी पढ़ना है, मैक्रो का भी पढ़ना है, और कॉन्सेप्ट भी माइक्रो और मैक्रो का पढ़ना है। ये आप पूरा पढ़ लो अच्छे से।
और डिफरेंस बिटवीन, मैंने यहाँ पर देखो आपके लिए डिफरेंस बिटवीन भी ऐसा बना के रखा हो क्वेश्चन कि आपके डिफरेंस बिटवीन के भी मार्क्स कहीं नहीं जाएंगे। जैसे कि आपके question number 6 answer in detail के मार्क्स कहीं नहीं गए, आपको पूरा आता था, वैसे ही डिफरेंस बिटवीन भी आएगा। मैं डिफरेंस बिटवीन भी आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा। तो देखो डिफरेंस बिटवीन है ना, इसमें मैंने एक चीज़ नोटिस किया जब मैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना रहा था, तो आप देख सकते हो डिफरेंस बिटवीन, हमारा डिफरेंस बिटवीन किधर है। आपको न्यू, न्यू पेपर पैटर्न आया पर क्वेश्चंस इसी बेसिस पे आएंगे जैसे कि पहले आते थे वैसे ही आएंगे, तो आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है। मैं जैसा बता रहा हूँ आपको वैसे करना है, मैं जो बता रहा हूँ आपको वो पहले करना है और आगे आप खुद से आपको जो पढ़ना है वो भी पढ़ सकते हो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि और मत पढ़ो, और भी आपको पढ़ना है। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, मैं जैसा कि आपको बता रहा हूँ डिफरेंस बिटवीन के मार्क्स आपके कहीं नहीं जाने वाले अगर आप ये पूरा वीडियो देखते हो तो। तो देखो मैं आपको प्रूफ करता हूँ, मैंने नोटिस किया देखो यहाँ पर डिफरेंस बिटवीन में ना 3 क्वेश्चन है ना कॉमन चैप्टर से आते हैं। कौन कौन से चैप्टर से आते हैं तो मैं आपको बताता हूँ। देखो micro and macro micro and macro economic जो फर्स्ट चैप्टर है हमारा इंट्रोडक्शन, उसमें से एक क्वेश्चन आता है डिफरेंस बिटवीन का। ये क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पे slicing method and lumping method first chapter का है। और वैसे ही individual demand and market demand, ये थ्री ए डिमांड एनालिसिस वो चैप्टर का है। तो वो चैप्टर, दो चैप्टर कॉमन यहाँ पर मिल रहे हैं हमें। और एक और chapter extension in supply and contraction in supply, ये चैप्टर कौन सा है, सप्लाई एनालिसिस। तो डिफरेंस बिटवीन अगर आप introduction to macro and micro economic का करते हो, सप्लाई एनालिसिस का करते हो और डिमांड, डिमांड एनालिसिस का करते हो और three B elasticity of demand का करते हो, तो आपको पूरा का पूरा डिफरेंस बिटवीन का 12 के 12 मार्क्स मिल जाएंगे। 12 नहीं, देखो ये 12 है ना, थ्री ए और बी का मिला करें तो आपको 6 मार्क मिलेंगे डिफरेंस बिटवीन के पूरे। तो अब मैं बताता हूँ देखो डिफरेंस बिटवीन भी आपको कैसे पढ़ना है। हमारे आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। तो मैं डिफरेंस बिटवीन जैसे जैसे चैप्टर के इंपॉर्टेंट बताऊंगा वैसे ही बताते जाऊंगा, आपको नोट करना है। डिफरेंस बिटवीन फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा micro and macro economics, second slicing method and lumping method, third partial equilibrium and general equilibrium. ये तीनों भी डिफरेंस बिटवीन आपको करने ही करने हैं ये फर्स्ट चैप्टर्स के। नाउ सेकंड चैप्टर, ये सिर्फ आपको 4 क्वेश्चंस कर लेना है चैप्टर नंबर सेकंड के। ये 4 क्वेश्चंस पॉज करके आप लिख सकते हैं। अब मैं पूरा रीड कर करके बताते जाऊंगा तो वीडियो बहुत लेंदी बन जाएगा, तो मैं अभी फटाफट वीडियो मूव करते जाऊंगा ये स्लाइड्स को। तो पॉज करके लिख लीजिए आप फीचर और characteristic of utility. Feature characteristic मतलब एक ही होता है, types of utility. See law of DMU भी आपको पढ़ लेना है, एजम्पशन और एक्सेप्शन, लेकिन ये आंसर इन डिटेल में नहीं पूछता कभी भी।
तो chapter number three A, chapter number three A demand analysis. Demand analysis में मैंने आपको जैसे ही पहले बताया, law of demand, its assumption exception करना ही करना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको करना ही करना है। तो आपको एट मार्क्स मिल जाएंगे। और टाइप्स ऑफ डिमांड आपको पढ़ लेना है। अफेक्ट, देखो फैक्टर्स अफेक्टिंग और डेटर्मिनेंट्स दोनों भी सेम होता है। अगर आपको डेटर्मिनेंट्स पूछा तो फैक्टर्स अफेक्टिंग है, अगर फैक्टर्स अफेक्टिंग पूछा तो वो डेटर्मिनेंट है, बस। और ये जो रेड रेड है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ वो क्यों रेड रेड है। सो, पहले तो रेड वाला ये हम छोड़ देते हैं, ये तीन क्वेश्चन आपको पूरे पढ़ने हैं इसमें से, बस थ्री ए डिमांड एनालिसिस से पूरे के पूरे तीन क्वेश्चन पढ़ने हैं। और डिफरेंस बिटवीन, इस चैप्टर के डिफरेंस बिटवीन आएंगे जैसे कि मैं आपको पहले बताया। तो ये डिफरेंस बिटवीन क्या क्या करना है, desire and demand, expansion of demand and contraction of demand, increase in demand and decrease in demand, individual demand and market demand, direct demand and indirect demand. अब आप अगर इतना डिफरेंस बिटवीन कर लेते हो तो डिफरेंस बिटवीन में एक क्वेश्चन इसमें से जरूर आने वाला है। अब देखो ये रेड मार्क मैंने इसलिए किया हूं, आपको ये पढ़ना नहीं है, ये आपको ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली लर्न हो जाएगा ये। तो कैसे वो देखते हैं, variation and changes in demand में अगर आप पढ़ लेते हो expansion of demand, contraction, contraction of demand, increase in demand, decrease in demand, इसका डिफरेंस बिटवीन पढ़ लेते हो तो ये भी आप क्वेश्चन अटेंड कर सकते हो। तो आपको इसे कब पढ़ना है, जब आप डिफरेंस बिटवीन पढ़ लेते हो, आपको बस एक लुक देना है टेक्स्ट बुक में ये दोनों क्वेश्चन पे, आपको फिर ऐसे फीलिंग आएगी आ, आपको ये पहले से ही आता है। तो यहाँ पर ये बेनिफिट है। वैसे ये इंपॉर्टेंट नहीं होते, लेकिन मैंने ये इसलिए लिखा हूँ क्योंकि आप अगर ये पढ़ते हो डिफरेंस बिटवीन पढ़ना ही है डिफरेंस बिटवीन, तो आप ये भी पढ़ लोगे। अब chapter number three B, elasticity of demand. What is the price elasticity of demand. जैसा मैंने आपको इस, ये सब ये पहले ही बता चुका हूँ, इसमें से ये चारों में से एक फिक्स आने वाला है एट मार्क्स के लिए, तो ये तो स्किप करना ही नहीं है, चारों भी पूरा पढ़ना है। और एट मार्क्स के लिए आएगा तो एट मार्क्स के लिए मैं आपको बता दूं नाइन पॉइंट्स लिखने हैं law of demand के। और इसमें भी आप जितना टेक्स्ट बुक में है उतना मैक्सिमम पढ़ने की कोशिश कीजिए कीजिए पॉइंट्स। अब डिफरेंस बिटवीन, डिफरेंस बिटवीन मैंने आपको बताया था थ्री ए और थ्री बी डिमांड, डिमांड के चैप्टर से आता ही है, तो ये इस थ्री बी में सिर्फ दो ही आपको डिफरेंस बिटवीन दिए हैं, दो डिफरेंस बिटवीन आपको अच्छे से पढ़ना है। Chapter number four, supply analysis. अब ये सप्लाई एनालिसिस ये है, ये कितने मार्क्स का चैप्टर है अब देखो, मैं आपको वेटेज पे लेके जाता हूँ कि इसका भी एक रीजन है मैं क्यों आपको वेटेज पे लेके जा रहा हूँ, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ अभी। सप्लाई एनालिसिस सेवन मार्क्स का मार्क्स का आता है, marks with option ten mark का आता है, तो इतना क्लियर है। सप्लाई एनालिसिस में ना देखो ये कंफर्म है, इसमें से एक डिफरेंस बिटवीन पूछता ही पूछता है।
तो आपको ना पहले तो ना ये चैप्टर के ना ये सब नहीं पढ़ने, जितने भी रेड है नहीं पढ़ने, इसका भी रीज़न है मैंने रेड किया हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। पहले तो पहले आपको करना है पूरे डिफरेंस बिटवीन, ये सप्लाई चैप्टर के पूरे के पूरे डिफरेंस बिटवीन करो जितना मैंने लिखा हूँ। Stock and supply, expansion of supply and increase in supply. अगर आप टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज में देखोगे तो जितने मैंने डिफरेंस बिटवीन लिखे हैं यहाँ पर उतने आपको नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ 4 तक मिलेंगे यहाँ पर। लेकिन मैंने ये, ये ना टेक्स्ट बुक इस जो चैप्टर है उसके मिडल से भी निकाल के आपको डिफरेंस बिटवीन दिए हैं, क्योंकि मिडल से ही भी आते हैं डिफरेंस बिटवीन। तो आपको ये पूरा का पूरा डिफरेंस बिटवीन कर लोगे, इसमें से एक फिक्स आने वाला है आपके Board Exam में 2022। तो आप अगर ये पूरा अच्छे से पढ़ लेते हो पूरे के पूरे 9 क्वेश्चन, तो आप डिफरेंस बिटवीन पूरा अच्छे से अटेंड कर पाओगे। तो यहाँ तक था डिफरेंस बिटवीन। मैंने अब तक जितने भी डिफरेंस बिटवीन बताए चैप्टर्स के, बस आपको उन्हीं चैप्टर्स के डिफरेंस बिटवीन पहले करना है, यहाँ तक सप्लाई तक पहले करना है, और उसके बाद आपकी मर्जी, आप और चैप्टर्स के भी कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मैं आपको ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दूंगा। मैं पहले आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप इतना पढ़ें, अगर ये सब पढ़ के हो जाता है फिर आप जो बचे हुए क्वेश्चन है वो पढ़ सकते हैं। Chapter number 4 supply analysis, ये जो क्वेश्चन मैंने रेड किया हूँ इसलिए किया हूँ, explain the law of supply and its assumptions और exceptions. लॉ ऑफ सप्लाई और उसके एजम्पशन और एक्सेप्शंस नहीं पूछे जाते उतना आंसर इन डिटेल में, तो भी आपको पढ़ लेना है, रिस्क नहीं लेना है। तो आपको ये कब पढ़ना है, मैंने इसलिए रेड किया हूँ। आपको पढ़ना कब है, जब पूरा का पूरा ये जो भी ब्लैक में लिखा हुआ है वो सब पढ़ने के बाद आपको ये रेड वाले पे फोकस करना है, पहले नहीं करना, उस पर टाइम मत पहले वेस्ट करो। वैसे आपको पढ़नी तो पूरी बुक चाहिए नॉलेज के लिए, पर मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ, आप बाद में पूरा भी पढ़ सकते हो। एक्सप्लेन, अब जो सेकंड है explain variation of supply with diagram, changes in supply with diagram. तो इसका जो रेड करने का रीजन ये है, अगर आप ये डिफरेंस बिटवीन का पढ़ते हो इंडी, ये extension in supply and contraction in supply, increase in supply, decrease in supply, जैसे कि डिमांड में होता है वैसे ही सेम अगर आप ये दो क्वेश्चन पढ़ लेते हो डिफरेंस बिटवीन का, तो ये भी आपको ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिकली लर्न हो जाएगा। आपको बस एक लुक देख लेना है टेक्स्ट बुक में, बस इतना ही था चैप्टर नंबर 4 में। Chapter number 5 forms of market. Forms of market में ये 5 क्वेश्चंस मैंने दिए हैं। Features of perfect competition, explain the concept oligopoly, और जितने भी ये 5 है ना, आप ये 5 के 5 अच्छे से लर्न कीजिए। अब मैं बोलता हूँ आपको सिर्फ है ना यहाँ तक आप पढ़ोगे ना, यहाँ तक चैप्टर नंबर 5 तक, तो बस इतना इनफ है आपको 70% या 80% मार्क्स लाने के लिए economics में।
तो इतना ही इनफ है। लेकिन मैं ऐसा बोल रहा हूँ, आपको बस पहले ये चैप्टर नंबर फाइव तक पूरा का पूरा पढ़ लेना है जितने भी मैंने दिए, फिर उसके बाद आपको जो दूसरे सब्जेक्ट्स पे भी फोकस करना है, आपको economics पे ही नहीं लगे रहना। तो दूसरे चैप्टर्स के भी आप पढ़ लोगे अच्छे से, आपको जो पढ़ना है, उसके बाद आपको फोकस करना है economics के बचे हुए चैप्टर पे, क्योंकि चैप्टर नंबर फाइव तक ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आप अटेम्प्ट कर सकते हो ईजिली, अच्छे मार्क्स ला सकते हो चैप्टर नंबर फाइव तक पढ़ के। लेकिन आपको चैप्टर नंबर सिक्स से भी पढ़ना है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि नहीं पढ़ना है, बस आपको इसको बाद में प्रेफरेंस देना है। तो चैप्टर नंबर सिक्स में इंडेक्स नंबर में ये सभी क्वेश्चन पढ़ना है। मैं थोड़ा सा इसको होल्ड करके रखता हूँ, आपको स्क्रीनशॉट ले लो या फिर लिख के ले लो। तो चलो आप चैप्टर नंबर सेवन पे बढ़ते हैं, नेशनल इनकम, इसमें भी तीन क्वेश्चंस हैं, इन्हें आप लिख लो। Chapter number now chapter number eight public finance in India, इसे भी आप लिख लो, इसमें भी फोर क्वेश्चंस हैं। और चैप्टर नंबर नाइन जो कि सिर्फ चैप्टर नंबर नाइन, इसमें भी सिर्फ फोर क्वेश्चंस हैं, इसको भी लिख लो। ओके, अब हम आते हैं हमारे लास्ट चैप्टर पे, foreign trade in India. Foreign trade in India, इसके तीन क्वेश्चंस हैं, ये तीन क्वेश्चन आप लिख लो। आप अगर इसको स्किप कर दोगे तो भी चलेगा, पर आप पढ़ लो क्योंकि बहुत ही इजी है ये ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चन, बहुत ही इजी रहते हैं पढ़ने के लिए, इतना डिफिकल्ट नहीं होता। अब यहाँ पर मैंने कुछ नोट लिखा है, अब ये नोट क्या है मैं आपको समझाता हूँ। देखो, एग्री एंड डिसएग्री, ऐसा क्वेश्चन भी आएगा आपको एग्जाम में, एग्री एंड डिसएग्री। वो एग्री एंड डिसएग्री कौन से चैप्टर से आएगा मैं आपको ये बता देता हूँ। Chapter number two, chapter number three A और chapter number three B. That means demand के चैप्टर का एग्री डिसएग्री आने वाला है। और ये जो चैप्टर नंबर टू है यूटिलिटी एनालिसिस, उसका एक एग्री डिसएग्री आएगा। Chapter number four, chapter number eight और चैप्टर नंबर नाइन, इनका भी एग्री डिसएग्री, इतने चैप्टर्स का आप, आप पहले करो एग्री, एग्री डिसएग्री, फिर बचे हुए चैप्टर का एग्री डिसएग्री बाद में करना, इतना करके हो जाता है। तो, तो यहाँ तक था हमारे important questions. और अगर आप ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से कर लेते हो, अगर चैप्टर नंबर फाइव तक भी पहले करते हो ना, तो आपको क्या करना है, प्रीवियस फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर उठाने हैं। तो क्वेश्चन पेपर आपको कहाँ से मिलेंगे, हमने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया है, आपको डिस्क्रिप्शन में बस टेलीग्राम जाके ज्वाइन कर लेना है। अब वहां से आप सारे क्वेश्चंस देख सकते हो, सारे जितने भी हैं क्वेश्चन पेपर सभी देख सकते हो हर सब्जेक्ट का। तो आपको करना क्या है, चैप्टर नंबर फाइव तक आप पूरा पढ़ लिए, अब क्या करो, पहले तो ट्वेंटी ट्वेंटी से स्टार्ट करो, उसको लेकर आप ना देखो तीन घंटे में उसको प्रैक्टिस करो कि आपको सब क्वेश्चन आ रहा है कि नहीं। अब आप लिखने के बाद आप नोटिस करोगे कि आपको ना बहुत से क्वेश्चन उसमें आते हैं, आप इजीली सेवेंटी परसेंट तक स्कोर कर सकते हो economics में।
और फिर भी आपको लगता है कि मुझे नहीं आ रहा पूरा, अटेम्प्ट करने नहीं हो रहा चैप्टर, तो 2020 का भी पेपर करो, twenty two hundred nineteen, two thousand nineteen, two thousand eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen तक पूरे ही मिल जाएंगे आपको, जितने सॉल्व करने हैं करो। वो सॉल्व करने के बाद आप, आप खुद नोटिस करोगे कि आपको बहुत से क्वेश्चंस आते हैं, आप फेल हो ही नहीं सकते economics में। और आपने वो सब, ये सब पढ़ लिया चैप्टर नंबर 5 तक मैंने जितना बताया था, आपको दूसरे सब्जेक्ट्स पे भी फोकस करना है, उनके भी हम Important questions लाएंगे, तो आपको उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना है और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना है, वो वीडियोस टाइम पर आपको मिल जाएंगे। फिर अब उतने पढ़ने के बाद, सभी सब्जेक्ट्स पढ़ने के बाद आपको फिर आना है economics पे। चैप्टर नंबर 5 तक आपने पढ़ लिया था, अब चैप्टर नंबर 5 के आगे पे फोकस करना है। बस इतना मैं बोल रहा हूँ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिर्फ इस बेसिस पे है कि आपको पहले प्रेफरेंस इन क्वेश्चन को देना है। तो इतना ही था आज का वीडियो, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and don't forget to like, subscribe and share.